हर जीवन की जुबानी है एक छोटी सी कहान दिपावली का सही अर्थ दिपावली की रात को सुमन और उसकी बेटी अनन्या आंगन में बैठी थी चारो और दीब जगमगा रहे थी अनन्या ने पुछा मा दिय जलाना फटा के पोड़ना नए कपड़े पानना और मिठाईया लाना ही दिपावली का सही अर्थ है सुमन ने मुस्कुराते हुए कहा बेटा दिपावली केवल बहारी खुशी का नाम नहीं है यह हमारे अंदर की अच्छाई को जगाने का परवा है जैसे दीब जलते है वैसे ही हम अपने दिर में प्रेम, सहानुभुति और एक्ता की ज्योती जलानी चाहिए और हमें अपने अंदर की बुराईया जैसे क्रोध, इर्षा और स्वार्थ को पहचान कर उन पर विजय पाना चाहिए यही दिपावली का सही अर्थ है अनन्या खुश होकर बोली तो क्यामा दुसरों की मदद करना अबे दिपावली का हिस्सा है सुमन ने प्यार से सीर पर हाथ रख कर वोली बिल्कुल बेटा, जब हम दुसरों की मदद करेंगे तो हमारी जिंगी भी रोशन होगी दोनों ने मिलकर प्रात्ना की हे भगवान, हमें दुसरों की मदद करने की और अपने अंदर की बुराई पर विजय पाने की सक्ती देगी तो फिर मिलेंगे एक और कहाने के साथ सुब दिपावली